Asalaam o alekum my YouTube friends and family, I am Simmi, welcome to my channel. उम्मीद करती हूँ कि आज सब ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे अल्लाह के फजल करम से। सो friends, मैं पहले अपना इंट्रो दे दूँ कि winters स्टार्ट होने वाले हैं और winters के अंदर हमारी स्किन हो जाती है बहुत ड्राई। कुछ लोगों की तो अभी से ही थोड़ी थोड़ी सी ड्राई होना शुरू हो गई है, जैसे कि मेरी अपनी स्किन जो है वो नॉर्मल टू ड्राई की तरफ चली जाती है जैसे ही winters स्टार्ट होना शुरू होते हैं। तो जनाब हल्की हल्की सी स्किन ड्राई होना शुरू हो जाती है, डिहाइड्रेशन सी स्किन के ऊपर फील होने लग जाती है। तो जनाब आज हम बनाने लगे हैं dry skin के लिए एक बहुत अच्छी सी होम रेमेडी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो बिना टाइम को वेस्ट किए। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की मजीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी video. Let's go to start our video. So friends, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ इंग्रेडिएंट्स जो हमारे किचन में ही अवेलेबल होते हैं। मैंने कुछ इसमें प्रोडक्ट्स लिए हैं मार्केट की, लेकिन वो आपके घर में भी अवेलेबल होती हैं, आप घर में भी बना सकते हैं। जैसे कि इसमें मैंने लिया है जनाब हमारा ये ऑर्गेनिक चिल्तन प्योर वालों का आलमंड पाउडर और चिल्तन प्योर वालों का ही जनाब मेरे पास है ये ऑरेंज पील पाउडर। उसके बाद हमारे पास हमें चाहिए इसके लिए सेसमी सीड्स, यानी कि तिल, सफ़ेद तिल। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये सफ़ेद तिल हैं जनाब, और ये सफ़ेद तिल का हमने पाउडर बनाकर यहाँ रख लिया है। ये हमें सफ़ेद तिल चाहिए, उसके साथ हमें चाहिए दूध, उसके बाद हमें चाहिए आलमंड ऑयल और हमें चाहिए साथ हनी। तो चलिए जल्दी से बिना टाइम वेस्ट किए हम अपनी रेमेडी बनाना शुरू कर देते हैं। सो friends, ये आपकी dryness को ख़त्म करेगा। ये उन लोगों के लिए जनाब जिनकी स्किन बहुत ड्राई हो जाती है, बहुत पैची स्किन हो जाती है और बहुत रफ़ हो जाती है। ये इस रेमेडी को आप अपने हैंड्स पे, फुट्स पे और अपने फेस पर भी अप्लाई कर सकते हैं जनाब। ये आपकी dryness को ख़त्म करेगा। सो friends, ये रेमेडी जो है वो आपकी स्किन को करेगी बहुत अच्छी सॉफ्ट, ग्लोई, शाइनी और स्पेशली ब्राइट एंड वाइट भी, क्योंकि winters के अंदर हमारी स्किन हो जाती है जनाब डल और पैची और ड्राई, और ड्राई होने की वजह से ही हमारी स्किन डल लगती है जनाब। ये हमने इसके अंदर लेना है वन टेबल स्पून। अच्छा, ये आपने पाउडर फॉर्म में बनाकर रख लेना है, इनको सबको मिक्स नहीं करना। इनको आपने डेली बेसिस पे वन टेबल स्पून सारी चीज़ें लेके और उसको मिक्स करके एक अच्छा सा पेस्ट बनाना है और उससे अपने फेस पे अच्छा सा स्क्रब करना है, हैंड एंड फुट्स पर भी, ठीक है। वन टेबल स्पून हमने ले लिया है सेसमे सीड पाउडर, यानी कि सफ़ेद तिल का पाउडर, और इसके अंदर जनाब हम वन टेबल स्पून के करीब ही डालेंगे आलमंड पाउडर, वो मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ले लिया है इसके अंदर वन टीस्पून के करीब ही आलमंड पाउडर। वन टीस्पून हमने सेसमे सीड पाउडर यानी सफ़ेद तिल पाउडर लिया था, वन टीस्पून हमने आलमंड पाउडर लिया है। आलमंड आप घर में भी बना सकते हैं, उसको ग्राइंडर में जस्ट आपने ग्राइंड करना है और उसका अच्छा सा पेस्ट पाउडर बन जाएगा। उसके बाद जनाब हमें चाहिए ये orange peel powder. Orange peel powder भी इसी हम स्पून से निकालेंगे, ये भी हमें तकरीबन वन टीस्पून के करीब ही चाहिए, जितना ये स्पून है हमारे पास। ये आ गया इसमें ऑरेंज पील पाउडर जनाब। उसके बाद हमें इसके अंदर डालना है जस्ट टू Two three drops almond oil. Almond oil optional है जनाब, ये उन लोगों के लिए जिनकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाती है, बहुत पैची हो जाती है और उसमें क्रैक्स आ जाते हैं और इतने ज़्यादा हैंड और एंड फिट्स इतने ज़्यादा क्रैक्स आ जाते हैं कि हील्स में क्रैक आना शुरू हो जाते हैं और ब्लड निकलने लग जाता है। तो आलमंड ऑयल उन लोगों के लिए जिनको सिवियर dryness का और सिवियर डिहाइड्रेशन होती है जनाब। ठीक है जनाब, ये हमने आलमंड ऑयल ले लिया है। आलमंड ऑयल मैंने लिया है मरहबा वालों का, आप any kind of almond oil ले लें। ये देखिए जनाब, ये हमने इसके अंदर two to three drops almond oil डाल दिए हैं। उसके बाद इसमें आपको चाहिए तकरीबन वन टीस्पून के करीब ही हनी। जनाब, हनी के बेनिफिट्स आपको पता ही हैं, इसकी तो जितनी तारीफ़ की जाए उतना कम है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने तकरीबन वन टीस्पून के करीब ही इसमें डाल दिया है हनी। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमने इसमें हनी ऐड कर दिया है। इसके साथ अब हम इसके अंदर मिल्क यूज़ करेंगे। अच्छा, जिनकी स्किन बहुत ड्राई है, मिल्क हमें लैक्टिक एसिड प्रोवाइड करता है जनाब, हमारी स्किन को करता है brighten, lighten and glowy. Milk के बेनिफिट्स मैं आपको अपनी पहले भी बहुत सारी वीडियोस में दिखा चुकी हूँ और बता चुकी हूँ। अच्छा फ्रेंड्स, ये देखिए हमने इसमें हनी भी डाल दिया है, हमने आलमंड ऑयल भी डाल दिया है और हमने इसके अंदर डाला है orange peel powder, almond powder और सेसमे सीड पाउडर। ठीक है फ्रेंड्स, अच्छा इसका अब हमने बनाना है मिक्सचर और मिक्सचर बनाएंगे हम मिल्क के थ्रू। सो फ्रेंड्स, इसके अंदर हमने मिल्क इतना लेना है कि जस्ट इसका आपने एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है जो कि आपके लिए एक स्क्रब होगा और आपका एक फेस पैक भी हो सकता है। इसको आप फेस पैक या स्क्रब का नाम दे सकते हैं जनाब। इसको एक अच्छा सा आपकी स्किन के ऊपर ये स्क्रब होगा जनाब, ये अच्छा सा मॉइस्चर आपकी स्किन को प्रोवाइड करेगा winters के अंदर और आपकी स्किन को करेगा जनाब सॉफ्ट, स्मूथ एंड ग्लोई और स्पेशली ये आपकी स्किन को बहुत वाइटन अप, ब्राइटन अप और लाइटन अप करेगा जनाब। ये आपकी स्किन को जो हमारी इस winters के अंदर आने के बाद हमारी स्किन हो जाती है जनाब डल, ड्राई, रफ और डैमेज, ये सारी प्रॉब्लम्स का वन सॉल्यूशन है जनाब। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसको इस तरह बना लीजिए। इसको मज़ीद थोड़ा सा हम इसमें ऐड कर देते हैं मिल्क। ये देखिए मिल्क आपने थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है, बहुत रनी कंसिस्टेंसी नहीं बनानी है आपने इसकी। इसको थोड़ा थोड़ा सा ऐड करेंगे क्योंकि जितना जितना इसमें मिल्क डलेगा ये थोड़ा एब्जॉर्ब भी होता है मिल्क इसके अंदर, तो आपने इसको एक ही दफ़ा थोड़ा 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 करके अच्छे से पेस्ट का इसकी शक्ल दे देनी है जनाब। ये देखिए जनाब, इसको करना है अच्छा सा मिक्स। जितनी अच्छी इसकी मिक्सिंग होगी इसका इफ़ेक्ट उतना ही ज़्यादा आपकी स्किन पर आएगा। अच्छी मिक्सिंग होगी, अच्छा सा इफ़ेक्ट आएगा। ज़्यादा अच्छे से मिक्सिंग करें ताकि सारी चीज़ों के बेनिफिट्स आपको बहुत अच्छे से मिल सकें। इस वक्त वेदर इस तरह का है कि अभी बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं है, तो आप इसको आलमंड ऑयल को स्किप कर सकते हैं जनाब। आलमंड ऑयल आप इसमें ना डालें और मिल्क की जगह आप सिंपल रोज़ वाटर में इसको बना लें। ठीक है जनाब। और अगर जब winters स्टार्ट हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा जब सर्दियाँ आ जाएंगी, जब हमारी स्किन हो जाती है बहुत ज़्यादा ड्राई पैची, तो उसके बाद हम जनाब winters में यूज़ करेंगे इसके अंदर आलमंड ऑयल और इसको आप मिल्क में भी बना सकते हैं।
और आप इसको बहुत ज़्यादा, अगर आपकी स्किन ड्राई है, बहुत ही ज़्यादा ड्राई और पैची है, तो आप इसको योगर्ट में भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। यस, इसको योगर्ट में भी बना सकते हैं। ये देखिए, इसका हमने बना लिया जनाब इस तरह करके एक अच्छा सा पेस्ट। इसको इस फॉर्म में हमने रखना है। इसमें थोड़ा सा मुझे लग रहा है मिल्क ज़रा सा मैं और ऐड कर देती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक है ये। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। सो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये इसका पेस्ट हमने रेडी कर लिया और ये इतना ही थिक हमें चाहिए, इससे ज़्यादा इसको रनी कंसिस्टेंसी में आपने नहीं रखना। अब मैं जल्दी से आपको इसके यूजेस बता देती हूँ कि इसको किस तरह आपने अप्लाई करना है। जस्ट आपने इस तरह लेना है अपने हैंड्स पे या अपने फेस पे, इसको इस तरह लगाना है। लगा कर जनाब, और आपने इसको बहुत अच्छा सा मसाज देना। आप यकीन कीजिए इसका टेक्सचर इतना ज़बरदस्त है और हाथ पे लगने में ही पता चल रहा है कि ये हमारी स्किन की कितनी अच्छी सी dryness को दूर करेगा और हमारी स्किन को कितना अच्छा ग्लो प्रोवाइड करेगा। सेसमी सीड्स ऑयल के तो बेनिफिट्स आपको पता ही हैं और दूध तो आपको पता ही है, ये तो क्लियोपेट्रा के दौर से ही इस्तेमाल हो रहा है जनाब। दूध के तो इतने बेनिफिट्स हैं कि वो तो इसमें दूध में नहाया करती थी जनाब। ये देखिए, इसको इतना आपने अच्छा सा सर्कुलर मोशन में मसाज देना है, इस तरह इस तरह करके अपवर्ड आपने मसाज देना है। फेस पे आप करेंगे तो अपवर्ड डायरेक्शन में करेंगे और हैंड्स के ऊपर आपने अपने नकल्स पे, अपने नेल्स के साइड्स में, ताकि इसके जो क्यूटिकल्स स्पेशली ड्राई हो जाते हैं, इन क्यूटिकल्स को आपने अच्छा सा मसाज देना है। तकरीबन आपने इसका मसाज फाइव मिनट्स तो देना है मस्ट, क्योंकि ये ड्राई होता नहीं है। अगर ये थोड़ा सा ड्राई हो भी जाता है तो इसके अंदर जो इसका सेसमे सीड है, इसका ऑयल अपना निकल आता है, वो बहुत अच्छा सा ग्लो प्रोवाइड करता है और उसको सॉफ्ट रखता है। और आलमंड ऑयल भी हमने इसमें ऐड किया और हनी तो आपको पता ही है वैसे ही हमारी स्किन को कितना अच्छा ग्लो प्रोवाइड करता है जनाब। इसके अंदर हमने डाला orange peel powder, orange peel powder डाला है जनाब हमने इसके अंदर, और ऑरेंज पील पाउडर करता है हमारी स्किन को provide vitamin C, rich of vitamin C होता है जनाब। विटामिन सी आपको पता है हमारी स्किन को ब्राइट करता है, लाइट करता है और ग्लोई करता है। इसके अंदर जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं ये आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा बेनिफिशियल है। winters में ये आपको बहुत अच्छा सा ग्लो प्रोवाइड करेंगे और आपकी dryness पैची स्किन को भी दूर करेंगे और आपको प्रोवाइड करेगा बहुत अच्छा सा ग्लो। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए हमने इसको मसाज दे दिया। फिर आपने इसके ऊपर थोड़ा सा मज़ीद और लेना है और लगाना है इसको। और लगाने के बाद अब जो इसका जो मेन काम आता है फ्रेंड्स, को लगाने के बाद हमने जो इसका एक मेन काम करना है जो इसके रिजल्ट को मज़ीद मज़ीद हंड्रेड परसेंट कर देगा जनाब, वो तरीका मैं आपको बताऊंगी। लेकिन मेरे पहले मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। अच्छा जनाब, ये तो हमने लगा लिया। अब ये हमने इसको फाइव मिनट्स मसाज देना है, फेस पर भी फाइव मिनट्स, हैंड्स पर और फुट पर भी। अब इसका जो दूसरा तरीका है, जो इसके ऊपर हमने जो लास्ट इसका जो वे है वो मैं आपको बताने लगी हूँ। सो friends, ये देखिए, ये है हमारे पास एक डिस्पोजेबल ग्लव्स, जो पॉलीथिन ग्लव्स होते हैं। आपने इस ग्लव्स को अपने हैंड्स पर पहनना है, अपने फुट्स पर पहनना है।
ठीक है फ्रेंड्स, और इसको इस तरह करके और इसको बंद करके आपने छोड़ देना है। इसको तकरीबन आपने आधे घंटे के लिए अपने हैंड्स को ऐसे ही छोड़ देना है। अगर आपके फुट्स में क्रैक हील्स हैं, आपकी एड़ियाँ फट जाती हैं और उनमें क्रैक आ जाते हैं, तो अपनी हील्स पर आप इस तरह के पॉलीथिन ले लीजिए और पहनकर और पूरी उसको तकरीबन आप पूरी रात भी छोड़ सकते हैं, या आप कोई भी रफ़ सॉक्स आपके पुराने हो वो सॉक्स पहनकर आप सो जाएँ, पूरी रात के लिए उसको छोड़ दीजिए। और सुबह जब आप अपने फुट और अपने हैंड धोएंगे और ये उतारेंगे इसके ऊपर से पॉलीथिन, तो जनाब आपकी स्किन हो जाएगी बहुत सॉफ्ट, बहुत ग्लोई और तकरीबन टेन डेज़ के अंदर ही आपकी स्किन की dryness भी ख़त्म कर देगा। और आपके जो हैंड्स winters के अंदर आके ड्राई और रफ़ होने की वजह से ब्लैक भी हो जाते हैं, स्किन डल पड़ जाती है, वो स्किन भी ब्राइट करेगा जनाब। तो ये इस तरह आपने इसको कर देना है और करके इसको तकरीबन डेढ़ घंटे के लिए या दो घंटे के लिए आपने इसको छोड़ देना है। इसको छोड़ने के बाद आपने इसको उतारना है और सिंपल वाटर से आपने जस्ट उसको वॉश करना है। कोई आपने सोप यूज़ नहीं करना, कोई फेस वॉश अपने फेस पर यूज़ नहीं करना, ठीक है फ्रेंड्स। और ये आप अपने फेस पर और अपने हैंड्स पर और अपने फुट पर सब पर लगा सकते हैं। अच्छा, ये मैं बता दूं कि कौन सी एज के ग्रुप के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं जनाब। जनाब ये ऐसी रेमेडी है जो आप अपने बच्चों को भी यूज़ करवा सकते हैं जनाब, ठीक है फ्रेंड्स। ये रेमेडी आप अपने आठ साल से ऊपर के बच्चे से लेके और हंड्रेड ईयर के बच्चे तक को यूज़ करवा सकते हैं फ्रेंड्स। जी मैं आपको सही कह रही हूँ कि ये हर एज के ग्रुप के लोग यूज़ कर सकते हैं, जिसमें कि आपके छोटे बच्चों से लेके बड़े बच्चे भी शामिल हैं, हमारे अम्मी अब्बू और दादा दादी भी जनाब, ठीक है फ्रेंड्स। इसको मैंने छोड़ दिया, अब मैं इसको एक घंटा वेट करवा के तो अपना इसका रिजल्ट आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं, मैंने इसको मज़ीद अभी एक घंटा रखना है। मैं आपको सिर्फ वीडियो शॉर्ट होने की वजह से जल्दी जल्दी दिखा रही हूँ। अच्छा, ये आप मास्क जो है ये आपने अंडर आई भी लगा सकते हैं, क्योंकि हमारी अंडर आई के ऊपर जो जल्दी अर्ली एज में रिंकल्स आना शुरू हो जाते हैं, जो फाइन लाइंस हमारे फेस पर आने लग जाती हैं, और अंडर आई हमारे जो डार्क सर्कल होते हैं ये उसको भी रिमूव करेगा। और जो अंडर आई हमारी मतलब स्किन के अंदर डेड स्किन हो जाती है, अंडर आई हमें वो हो जाते हैं, लाइंस आ जाती हैं, फाइन लाइंस आ जाती हैं हमारे फेस पे और डार्क सर्कल बन जाते हैं, ये उसको भी रिमूव करेगा। इसको आप अंडर आई पे इजीली लगा सकते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और आईलिड के ऊपर भी लगा सकते हैं इसको और आराम से आप इसको छोड़ सकते हैं। इसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो बिल्कुल हार्मफुल नहीं है, आपकी स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल हैं और आपकी स्किन को प्रोवाइड करेंगे जनाब वाइट, ब्राइट, ग्लोई और dryness फ्री स्किन, ठीक है जनाब। पैची फ्री स्किन आपकी स्किन हो जाती है पैची, और वो पैची स्किन को भी सॉफ्ट करेगा, ये dry skin को भी सॉफ्ट करेगा और आपकी सारी dryness की प्रॉब्लम को बेस्ट कर देगा। आपको कोई महंगा लोशन या बॉडी लोशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको अपनी पूरी बॉडी पे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। मैं इसको अभी आपको मज़ीद टेन मिनट्स और वेट करके और जल्दी से इसको वॉश करके दिखाती हूँ। जस्ट ट्वेंटी मिनट में आप इसका रिजल्ट देखिएगा और फिर सोचिए कि अगर आप इसको एक से डेढ़ घंटा रखते हैं तो आपके हैंड्स पर कितना अच्छा, आपके फेस पे कितना अच्छा ग्लो प्रोवाइड करता है ये।
सो फ्रेंड्स ये देखिए अब हो गए तकरीबन 20 मिनट्स, 10 मिनट्स पहले जो मैंने आपको दिखाया था और 10 मिनट्स ये अब हो गए। अब मैं ये उतारने लगी हूँ अपना ग्लव्स और ये देखिए मेरा हैंड इसके ऊपर आ गया है, मुझे अच्छा खासा पसीना, स्वेटिंग हो गई है जनाब मेरे हैंड के ऊपर। और हमने अब इसको करना है, ये देखिए इतना ये ज़बरदस्त, यकीन कीजिए इतना मुझे अपना हैंड सॉफ्ट फील हो रहा है। इसको आपने जस्ट सिंपल वाटर से वॉश करना है जनाब। ये सिंपल वाटर से मैं वॉश करके आपको और दिखाती हूँ कि इसका रिज़ल्ट कैसा आया है। आपकी यहाँ हथेली आपकी ड्राई हो जाती है, यहाँ पर रिंकल्स आना शुरू हो जाते हैं, पीछे आपके हैंड के ऊपर रिंकल्स आना शुरू हो जाते हैं, आपके फेस पर रिंकल्स आना शुरू हो जाते हैं, आपकी एड़ियाँ फट जाती हैं, आपके लिप्स ड्राई हो जाते हैं। ये आप अपने लिप्स पर भी इससे इस, इस, इसी चीज़ से स्क्रब कर सकते हैं जनाब, और ये आपकी हर चीज़ की dryness को दूर करेगा। इवन कि आप अपनी पूरी बॉडी पर इसको लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मैं ये वॉश करके तो आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए मैंने धो लिया है अपना हैंड। अब मैं इसको आपको टावल ड्राई करके और फिर दिखाती हूँ। आप यकीन कीजिए इतना सॉफ्ट मेरा हैंड हो गया है, इतना अच्छा सॉफ्ट और बिल्कुल बेबी स्किन हो गई है मेरे हैंड की। मैं इसको टावल ड्राई करती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ। सो फ्रेंड्स ये देखिए ये मैंने इसको टावल ड्राई कर दिया है और बाय गॉड मेरा हैंड आप यकीन नहीं करेंगे इतना बेबी सॉफ्ट हैंड हो गया है। ये मेरा दूसरा हैंड है जिसमें मैंने अभी अप्लाई नहीं किया, इस पर किसी किस्म की कोई एप्लीकेशन नहीं की है। और देखिए इसके कलर में भी कितना डिफरेंस आपको फील हो रहा है फ्रेंड्स। ये कलर देखिए इसका हैंड का कितना अच्छा हो गया, बहुत ब्राइट, बहुत ग्लोई और इतना बेबी सॉफ्ट हुआ हुआ ना, आप यकीन कीजिए कि मैं बता नहीं सकती। आप अपने हैंड पर इसको अप्लाई करेंगे, अपने फेस पे अप्लाई करेंगे, अपने फुट्स पे अप्लाई करेंगे, इसका रिजल्ट आप खुद देखिएगा और रिजल्ट देखने के बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसका रिजल्ट आपको कैसा आया है। ये आप अभी से यूज़ करना शुरू कर दीजिए क्योंकि अभी winters स्टार्ट होने ही वाले हैं। अभी आप इसको यूज़ करना शुरू कीजिए। अभी आप यूज़ करेंगे तो आलमंड ऑयल नहीं डालिएगा, और जब आप winters में पहुंच जाएंगे और winters बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे और सर्दियों की शिद्दत बढ़ जाएगी, तब आप इसके अंदर आलमंड ऑयल मिक्स करके फ्रेंड्स और इसको अप्लाई कीजिएगा। इसका hundred out of hundred result है जनाब। मेरी तरफ से तो ये फुली रिकमेंडेड है। आप किसी भी एज ग्रुप से इसको स्टार्ट कर सकते हैं, किसी भी स्किन टाइप पर आप इसको लगा सकते हैं। सिर्फ ऑयली स्किन वाले इसको नहीं यूज़ करेंगे कि मज़ीद ऑयली स्किन वालों की स्किन मज़ीद ऑयली हो जाएगी। अच्छा, ऑयली स्किन वाले इसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करें, ये सिर्फ dry skin वाले, नॉर्मल स्किन वाले और कॉम्बिनेशन स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स अगर लगी हो ये रेमेडी मेरी आपको अच्छी तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। और ये देखिए हंड्रेड परसेंट इसका रिजल्ट आपके सामने ही मैंने इसको यूज़ किया है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।